Hello friends, मैं सब Shabbir Hussain and you are watching physio talk. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं spinal stenosis के बारे में, तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। आज की वीडियो में आपको बताएंगे spinal stenosis क्या होता है, इसके रिस्क फैक्टर्स क्या होते हैं, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, इसका डायग्नोसिस कैसे किया जाता है और साथ ही इसके ट्रीटमेंट के बारे में आपको जानकारी देंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, spinal stenosis का मतलब होता है जो हमारी स्पाइनल कैनाल है उसका स्टेनोज हो जाना, उसका नैरो हो जाना। जो हमारी स्पाइनल कैनाल है वो सिकुड़ जाती है, जिससे क्या होता है जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड है और जो एडजेसेंट नर्व रूट्स है उस पर कंप्रेशन आना शुरू हो जाता है। तो जब आपकी स्पाइनल कॉर्ड के अंदर कंप्रेशन आता है या आपकी जो एडजेसेंट नर्व रूट्स हैं उन पर कंप्रेशन आता है तो जो दर्द है वो आपके हाथों और पैरों में फैलता है लोकेशन के हिसाब से। अगर आपके कंडीशन की मैं बात करूं कि जो आपकी spinal stenosis होती क्यों है, कारणों की अगर हम इसकी बात करें तो spinal stenosis होने की बहुत सारी वजह हो सकती है। किसी वर्टिब्रा के अंदर ट्रॉमा हुआ या फ्रैक्चर हुआ, उसकी वजह से आपका स्टेनोसिस हो सकता है। आपके ऑस्टियोपोरोसिस भी एक इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर हो सकता है। आपके डिस्क हर्निएशन हो गया, उसकी वजह से भी आपको देखने को मिल सकती है। आपके कैंसर है अगर वर्टिब्रा में तो उसकी वजह से भी आपको स्टेनोसिस देखने को मिल सकता है। इसके रिस्क फैक्टर्स के बारे में बात करूं तो ऑस्टियोपोरोसिस एक रिस्क फैक्टर हो सकता है। जेनेटिक इन्फ्लुएंस की वजह से भी आपको स्टेनोसिस हो सकता है। दोस्तों, साथ ही हम बात करते हैं इसके सिम्टम्स की। तो अगर आपको सर्वाइकल स्टेनोसिस है तो आपको नेक पेन, शोल्डर पेन और आपके आर्म्स के अंदर पेन हो सकता है। आपको रेडिकुलोपैथी भी देखने को मिल सकती है, यानी कि रेडिकुलोपैथी रेडिकुलोपैथी का मतलब होता है आपके हाथों में पेन महसूस हो, आपके नमनेस महसूस हो, आपके वीकनेस महसूस हो हाथों के अंदर। दोस्तों, अगर आपको सी फोर सी फाइव के अंदर अगर डिस्क हर्निएशन है तो वो आपके शोल्डर मसल्स को या जो आपके डेल्टोइड मसल है उसको वीक कर सकती है। सी फाइव सी सिक्स के अंदर आपके फोर आर्म फ्लेक्शन के अंदर वीकनेस आएगी। सी सिक्स सी सेवन के अंदर आपको रिस्ट ड्रॉप देखने को मिल सकता है, आपके रिस्ट की मसल्स के अंदर वीकनेस देख सकती है देखने को मिल सकती है। सी सेवन और टी टेवन सी सेवन और टी वन डिस्क हर्निएशन में आपको जो आपके हैंड की इंट्रिंसिक मसल्स होती है उसके अंदर आपको वीकनेस देखने को मिल सकती है। तो अकॉर्डिंग टू the location आपको सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं स्टेनोसिस के। इसके डायग्नोसिस की मैं अगर बात करूँ तो डॉक्टर्स आपको एक्सरे करवाने को कह सकते हैं, जिसमें आपके ऑस्टियोफाइट्स का पता लगाने का डॉक्टर कोशिश कर सकते हैं। साथ ही आपके सीटी स्कैन और एम आर आई भी करवाने को डॉक्टर बोल सकते हैं, जिससे आपको डिग्री ऑफ स्टेनोसिस डॉक्टर को पता लग सके और अकॉर्डिंग टू your symptoms वो आपका ट्रीटमेंट कर सके। दोस्तों, इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो स्टार्टिंग में डॉक्टर्स आपके जो कंजर्वेटिव मैनेजमेंट है वो करने की कोशिश करते हैं, यानी कि नॉन सर्जिकल मेथड से ही आपको ट्रीट करने की कोशिश करते हैं, जिसमें आता है फिजियोथेरेपी ट्रीटमेंट। फिजियोथेरेपी ट्रीटमेंट में आपको स्ट्रेचिंग, स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज, आपकी एरोबिक फिटनेस को इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं, आपके पोस्चर को इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं, आपको अर्गोनॉमिक एडवाइस देते हैं ताकि आप अपनी जो पोजीशन है वो फ्रिक्वेंट चेंज करते रहें, जिससे कि आपकी स्पाइन पे सस्टेन्ड कंप्रेशन ना आए। तो दोस्तों इस तरीके से आपको फिजियोथेरेपी ट्रीटमेंट डॉक्टर मदद करते हैं। अगर जब कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट फेल हो जाता है तो डॉक्टर के पास लास्ट ऑप्शन होता है सर्जरी का, और उस केस में आपको सर्जरी की जाती है। साथ ही आपको फिजियोथेरेपी के साथ डॉक्टर्स कुछ मेडिकेशन लिखते हैं जिसमें आपको anti inflammatory drugs, analgesics, pain को कम करने के लिए कुछ ड्रग्स दी जाती है। तो दोस्तों इस तरीके से स्टेनोसिस का ट्रीटमेंट किया जाता है। अगर आपकी सर्वाइकल स्पाइन में स्टेनोसिस है तो उसको हम बोलते हैं सर्वाइकल स्टेनोसिस। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको बताया स्टेनोसिस क्या होता है, स्टेनोसिस का डायग्नोसिस कैसे किया जाता है, और साथ ही आपको बताया कि स्टेनोसिस का ट्रीटमेंट किस तरीके से किया जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.